हेलो गाईज आपके अपनी चैनल एफूरस पी बेस्ट की चन टिप्स हैक्स कुछ यूजफुल हैक्स लेकर आपके सामने दोबारा हाजिर हो गई है तो अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक सब्सक्राइब करिएगा दोस्तों में सेयर जरूर करिएगा तो चलिए वीडिय है दिपाली में दियों का यूज़ तो आप करते ही होंगे तो दिये बहुत है सारे लगते हैं और वो बच जाते हैं तो उनको आप फेक देते हैं लेकिन इन दियों का यूज़ आप बहुत कई सारे कामों में कर सकते हैं तो आज वही आपको बताने वाली हूँ तो सबसे प वास कर देंगे जब हमें इस्तेमाल करना रहेगा तब हम इसको वास कर देंगे थोड़े देर पहले फिर रख देंगे तो यह सूख जाएंगे बड़े अराम से और जब आप नए दिये खरीद कर लाते हैं तो उनको आपको भीगो कर वैसे भी पानी में रख कर कुछ देर बा देना है मिटी में ठोड़ा समय पानि डाल देना जिसके गीली हो जाए मतलब इस तरीके से खिली हो जा है तो आँ एक मतलब सबते करने या तुलसी माताहिए तो लिआ के पास आप पूजा करते होंगे आप ल को पेड़् है अक्सर और के पेड़ के पास चीप संक्तिके रगाना होता है या कुछ भी लगाना होता है तो हर जग ह不知道 भ् Hawai लेकर जा नहीं सकते हैं है तो कॉ उसी का यूजित कैं बस हम उसे के लिए करने वाले हैं इस तरीके से आपको कोई भी इस तरीके से अगर बत्ति के पीछे वाला जो पार्ट होता है वो बच जाता है तो उसको हम ले लेंगे उसी से इसमें इसा होल होल बना लेंगे या कोई भी आप डंडी ले सकते हैं पतली से यह देखें बिल्कुल इसी मिट्टी में इस तरीके से आपको होल बना लेना और अब क्या करना इसमिट्टी को हमें धूप में रख देना है, तो इसको हम धूप में रख देए हैं और अच्य से सुख जाझ से यह देखे है अब इसको हम रख देंगे में तो यह सूख जाएगा तो यह बेकार नहीं होए zoo देखिए मैंने एक बना लिया था पहले से धूप में मैंने रख दिया था और इसको हम धूप में रखकर इसको सुखा लेंगे अच्छे से देखे एक अभी जो बनाया वह नहीं सुखा है और तीन पहले मैंने बना कर रखे हैं मैं इसको यूज करती हूँ तो यह सुख चुक color करने वाला color आता है उससे आप इसदी एको सजा सकते हैं तो यह क्या बढ़ना नहीं लगए क्ला मुच्ण से तरिके से जैसा वीडियो में दिखाया जा रहा विल्कुल तरेके से आप color कर सकते हैं अगर आपके पास color paint है तो आप color उससे करिए नहीं तो आप बढ़े असानी से कळलर कर सकते हैं कई नेल पेंट रहते हैं जो एक्सपायर हो जाते हैं खराब हो जाते हैं तो सका है यह देखे कर देंगे का डेकोरेट क्या करने से यह होता है कि दीए पुरान नहीं लगेंगे और बहुत अच्छे भी लगेंगे दिखने में कि बीना डेकरेट के भी आप इसका यूज़ कर सकते हैं यह दिखे इसलिए मैं कलर नहीं बता रही है क्योंकि नेल पेंट तो सब भी महिलाओं के पास होते ही है तो उसका यूज़ आप कर सकते हैं इस तरीके से यह देखे तो आपके पास कईी color तो जो भी कलर आपको यूज करना कर सकते हैं तो जब आप अगर बती जिसमें आप लगाते हैं उसको खरीदने जाते होंगे तो नौर्मली 10-15 रुपए का तो मिलता ही है तो इसके क्या होगा कि मतलब हमारा जो यूज की वह समान उसका भी यूज हो जा रहा है और हमारे पैस रख सकते हैं और बहुत आसानी से यूज कर सकते हैं तो इसको बनाईए जरूर यह देखे जैसे अगरवत्ती है आपको अगरवत्ती लगाना हुआ तो आप इसमें बड़े असानी से इसको यूज इस तरीके से कर सकते हैं यह देखे मैं आपको लगा कर दिखा रही हूँ यह देखे अगर 32 में नहीं गिरेगी और आप चाहे जितनी अगरवत्तिया लगा सकते हैं यह देखे तो रहान अकमाल का तरीका तो अगर आपको पसंद आए तो प्लीज लाइक करेगा कमेंट करेगा कुछ पुछना रहे तो आप कमेंट कर सकते हैं और अब दूसरा है कि इस सुरा सतनी होन जल जाती है तो उसकी राख वगहरा हमारे पेपर पर हमंदिर वगहरा में नहीं जहां नहीं भाप पूजा दिक्कत होती है तो इस में आप अधूप सलगा सकती कि यह कर सकती है कि इस वह लोबान मितलब कुछ भी आप को जाना हुँआ तो आप इसमें इसका यूज कर सकते हैं धिये का थोड़ा हम डेकुरेट करतें करने से क्या होता है कि कोई भी मत कम हशाज होज ह SMS जाब करें मतका कहां खरीद के लाइब तो इसको की ठींडर करेंगे यहette मैं आपको पास से दिखा दे रही हूं अब तयार हो गया अब इसमें हम यह देखिए धूप जला देंगे यह देखिए है दूप अगरबति अब तीसरा है है कि आप यह दीया आप टेम के लेंगी जक्क्रास चोटे चोटे टुकुड में इस तरीके सेeteल कर होगा आपके पास ना तो उसी से चोटे-चोटे यह देखें इतने चूची चूची पार्ट में तोल देना है तो क्या होगा इससे दरदरा जैसा पाउडर बन जाएगा तो आप जो है जो एक तार आता है बरतन गिशने वाला उसको खरीद के लाते मार्केट से न तो इसमें आपको हलका सा बस निर्मा पाउडर मिला देना है या कोई भी जेल जो आप बरतन दुलने वाला उसको मिला देंगे इस पाउडर में और इससे बरतन साफ करेंगे तो ज़रूर देखेगा और कमेंट करके ज़रूर बताएगा और आप बारे आती है मोमबत्ती की तो मोमबत्ती अगर आप यूज करते हैं जब मैल्ट हो जाती है तो वह पूरा इस दिये में गिरेगी मतलब अपका ये जो फ्लोर होगा वह भी नहीं खरब होगा और जो मिल्ट तो बस उसको इसमें डाल देना है डबल करके या आपके पास कोई कपड़ा और कोटन का तो उसको भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं तो इसको डाल देंगे देखें तो यह फिर से इस तरीके से मेल्ट हो जाएगा और फिर इसको आप जमा देंगे तो इसको फिर से यूज कर सकते बहुत ही असानि से देखे जम जाता है यह देखे यह यूज के वह पार्ट है मुम्मत्ती का उसमें अब इसको फिर से जला सकते हैं और बहुत ही असानि से जलता है यह देखे तो आप इसको दोबारा यूज कर सकते हैं इस तरीके से यह दिखें तो रहना का माल का एडिया है तो लाइक जरूर करेगा प्रीज और सब्सक्राइब कर लीजिएगा आपको याद दिला देती हूँ और और टेड़ है सारे चैनल देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और अब बारे आती है गैस की तो गैस के नीचे बहुत गैस में तो यह स्टेंड ऐसे बना रहता है लेकिन फिर भी जो है अमें नीचे जाड़ो मारने में गैस के या पुछा पूरा हाथ नह इतनी उची नहीं होती है तो उसके नीचे साफ करने के लिए आप इस दीव को गैस पर रख सकते हैं तो और भी कही एक से हैक्स है और टिप्स और ट्रिक्स देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले और अपना प्यार इस तरीके से चैनल पर बनाए रखें तो थैंक्स पर वाचिंग प्ली सब्सक्राइब कमें लाइक बाइब बाइब